वहाँ से सीधा अमेठी आ गए, दुनिया ही अलग है वो तो समझ में ही नहीं आ रहा क्या चल रहा है यहाँ। सात आठ दिन बाद मैंने फ़ोन किया घर पे, मैंने कहा ये नहीं हो रहा है मेरे से। उस टाइम तक मेरे दिमाग में ये था कि मेरे को पढ़ाना है और पढ़ाने में आने के लिए मेरे को दिल्ली में रहना पड़ेगा। अगर बैकअप प्लान होता है ना तो हम हमारा बेस्ट नहीं दे पाते। तो उन्होंने मेरे को ये कहा कि या तो तू बायोकेम पढ़ा ले या तू पढ़ाना छोड़ दे।
जिन लोगों के जैसे चार चार पाँच पाँच अटैम्प्ट हो गए हैं उनके लिए एक छोटा सा सजेशन।
जो आपने पढ़ा उसको बार बार पढ़ो, एमसीक्यू प्रैक्टिस खूब करो।
आपकी लव मैरिज थी कि अरेंज मैरिज? दूसरा मेरा सवाल है कि अभी आपकी Earning कितनी है?
ऐसे तो बता पाना मुश्किल है, दाल रोटी चल रही है।
नमस्कार दोस्तों, welcome to medicops channel. और आज हमारे साथ जो गेस्ट हैं, वैसे तो आपको इनके इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है, वो है doctor Priyansh Jain sir, entrepreneur, educator and doctor. तो आज हम सर के साथ काफ़ी लंबी चर्चा करेंगे, उसमें जानेंगे इनके अब तक के जो सुने अनसुने फैक्ट हैं लाइफ के, तो वो डिस्कस करते हैं हम सर के साथ। तो सर आपका सबसे पहले तो MEDICOPS में टाइम देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
तो हम जानना चाहेंगे कि आपकी जो भी जर्नी रही यहाँ तक की, as a like priyansh jain से doctor Priyansh Jain MD physician तक की, तो उसके बारे में सर कुछ बताइए हमको।
आ, ऐसे तो क्या है कि बहुत लंबी जर्नी है। आ, जब फर्स्ट ईयर में मेडिकल में गए हम, फर्स्ट ईयर एमबीबीएस के बाद, तो उसके बाद में क्या है कि बिजनेस बैकग्राउंड से फैमिली, बहुत बड़ा बिजनेस नहीं है, छोटा मोटा बिजनेस है। तो फर्स्ट ईयर के बाद उनको लग रहा था कि ये दस बारह साल लगेंगे इसमें तो ख़त्म होने में बहुत टाइम लग जाएगा। तो उन्होंने सोचा कि यार इसको <clears throat> तुम छोड़ दो। तो हमने फर्स्ट ईयर के बाद एमबीबीएस छोड़ दिया और मैं बिजनेस करने के लिए बॉम्बे चला गया। फिर वहाँ पे मैंने मतलब मेरे को अलग अलग रिलेटिव के यहाँ भेजा कि तू देख तेरे को कौन सा बिजनेस अच्छा लग रहा है, गोल्ड करना है, कपड़े का करना है, क्या करेगा तो जा देख।
आपने फिर वहाँ पे क्या चूज किया?
तो नहीं, मैं सबके यहाँ गया, थोड़ा कभी हर रिलेटिव के यहाँ गया। फिर ये फर्स्ट ईयर के बाद की बात है, जब मैं वेकेशन में घर पे था, तो फिर उन्होंने वहाँ से मैंने फ़ोन किया कि यार पापा मैं ये सब तो कर ही लेंगे और मैं बारहवीं पास रह जाऊँगा। बोले क्या शादी नहीं होगी ऐसे तो मुश्किल हो जाएँगे, तो मैं कुछ तो कर लेते हैं। तो उन्होंने कहा क्या करेगा? मैंने कहा कि उस टाइम एक नया कोर्स आया था बी टेक बायोटेक का, तो कि वो कर लेते हैं। तो मैं वापस आया और उस टाइम पे इंडिया में एक दो जगह ही हो रहा था, एक अमेठी में भी हो रहा था दिल्ली में। तो मैंने बोला कि वहाँ करते। तो मेरे को उन्होंने यहाँ आए, इंटरव्यू कराया और एडमिशन करा दिया। कुछ फीस होगी एक लाख आठ हज़ार के आसपास दे दी।
चार पाँच दिन में मेरे को समझ में आ गया कि ये मेरे से नहीं होना है, क्योंकि बेसिकली मैं हल्दी घाटी से हूँ, खमनोर से, एक छोटा सा गाँव है, तीन चार हज़ार पॉपुलेशन है वहाँ।
जी।
वहाँ से सीधा अमेठी आ गए, दुनिया ही अलग है वो तो, समझ में ही नहीं आ रहा क्या चल रहा है यहाँ। सात आठ दिन बाद मैंने फ़ोन किया घर पे, मैंने कहा ये नहीं हो रहा है मेरे से। मैंने कहा कोई बात नहीं, तू आ जा, छोड़ गया पैसे तो। मैं वापस चला गया। फिर अब क्या करेगा, तो मैं वहाँ घूम रहा था, तो मैं वहाँ गया, एक कॉलेज है पैसिफिक करके उदयपुर में, मैं वहाँ गया, मैंने कहा बी बी ए कर लेते हैं। बी बी ए करने गया तो उन्होंने कहा कि सर बी बी ए तो बंद हो गया, आपके ट्वेल्थ में परसेंट अच्छे हैं तो हम आपको बी कॉम इंग्लिश मीडियम दे देंगे। मैंने कहा बी कॉम तो नाम भी अच्छा नहीं लग रहा, मैंने कहा बी कॉम नहीं करेंगे। फिर उदयपुर में एक कॉलेज खुला था सिंघानिया, <clears throat> वो भी बी टेक बायोटेक करा रहा था, तो मैंने वहाँ पे ले लिया। फिर वहाँ में पंद्रह बीस दिन था। फिर मेरे को मैथ्स वगैरह कुछ समझ में नहीं आ रही थी, और फिर मैंने वापस फ़ोन किया घर पे नहीं हो रहा है, तो उन्होंने कहा कि तुमसे कुछ होना भी नहीं है, तो वापस ही आ जाओ। तो मैं वापस घर आ गया। अब कुछ वापस ऐसी परिस्थिति बनी अगले दस एक दिन में कि ये घर वाले तैयार हो गए, हुआ तो कर ले एम बी बी एस सी। तो और फिर वेकेशन था एक डेढ़ महीने का, और मैं डेढ़ महीना और ज़्यादा ख़राब कर चुका, तीन महीने ख़राब कर चुका था। तो फिर उन्होंने एक मेडिकल सर्टिफिकेट बनाया और वो मेरा साल नहीं बिगड़ा और चालू रहा।
हाँ हाँ हाँ।
फिर फिर उसके बाद कभी एम बी बी एस वाली जर्नी में कोई टर्बुलेंस नहीं आया, बहुत स्मूथली गए। देन इंटर्नशिप के साथ ही मेरा पीजी में भी हो गया और एमडी किया। एमडी में पहले यूसीएमएस में था दिल्ली में, पीएसएम में कर रहा था, लेकिन डेढ़ साल करने के बाद मेरे को रियलाइज़ हुआ कि मेरे को ये नहीं करना है पीएसएम, तो मैंने वो छोड़ दिया।
मतलब आपने ये डेढ़ साल तक पीजी पीएसएम से किया था?
पीजी किया, हाँ, पहले मैं डेढ़ साल, डेढ़ नहीं पौने दो साल पूरे, और मैंने फर्स्ट इंटर्नशिप में मेरी रैंक थी कुछ तीन हज़ार पाँच सौ के आसपास दो हज़ार तेरह में, तो चौदह में।
अच्छा। जी।
तो उस टाइम पे बाहर तो मेरे को क्लिनिकल ब्रांचेस भी मिल रही थी, तीन हज़ार पाँच सौ पे आपको ई एन टी, गाइनी, सर्जरी ये सब मिलता है बाहर, दिल्ली में नहीं मिलता है।
हम्म।
लेकिन उस टाइम तक मेरे दिमाग में ये था कि मेरे को पढ़ाना है, और पढ़ाने में आने के लिए मेरे को दिल्ली में रहना पड़ेगा, और दिल्ली में मेरे को क्लिनिकल नहीं मिल रहा था, तो मैंने नॉन क्लिनिकल ले लिया, पी एस एम ले लिया। और फिर मैंने वहाँ कर रहा था डेढ़ दो साल। फिर मेरे को एक दिन रियलाइज़ हो गया कि मैंने कहा मैं प्लेन एम बी बी एस ले लूँगा लेकिन ये नहीं करूँगा। और उससे जिस दिन मेरे को रियलाइज़ हुआ, twenty seventh of October twenty sixteen और ट्वेल्थ ऑफ दिसंबर ट्वेंटी सिक्सटीन को नीट पीजी का एग्ज़ाम था, फोर्टी फाइव डेज थे, और मैं वहाँ पे रेजिग्नेशन दे के आ गया कि मेरे को नहीं करना है।
जी।
और उस टाइम पे पाँच लाख रुपए का बॉन्ड था दिल्ली में, तो मैं पाँच लाख का ड्राफ्ट लेके गया, मेरे को नहीं करना, मेरे को आज के आज डॉक्यूमेंट चाहिए, तो छोड़ के आ गया, छोड़ के आ गया मैं।
पूरे बॉन्ड भर के छोड़ के आप इसकी, तो ये फोर्टी फाइव डेज थे, फिर क्या तैयारी में लग गए थे?
फोर्टी फाइव डेज में मैंने को बैकअप में कोई प्लान नहीं चाहिए था। मैं जब मैं वहाँ छोड़ने गया तो मेरे को मैम बोले, मेरे जो गाइड थे, कि ऐसा कर तू मेडिकल ले ले, तू पढ़, तेरा हो जाता है सिलेक्शन, तू मत आना, नहीं हुआ तो कम से कम डिग्री मिल जाएगी तेरे को, एक साल ही तो और लगेगा, अब डिग्री ले ले।
हाँ।
मैंने कहा मेरे को बैकअप प्लान ही नहीं चाहिए, अगर बैकअप प्लान होता है ना तो हम हमारा बेस्ट नहीं दे पाते, वो होगा ना करो मरो, तो वो वाली सिचुएशन चाहिए थी, तो वो क्रिएट की मैंने और छोड़ के आ गया।
जी। हाँ, हाँ। बिल्कुल।
फिर मैं फोर्टी फाइव डेज पढ़ा, उसमें मैं दस दिन बीच में यूक्रेन पढ़ाने भी गया हूँ।
अच्छा।
सेकेंड नवंबर से लेके ट्वेल्थ नवंबर ट्वेंटी सिक्सटीन में यूक्रेन में था दस दिन। मैं कोचिंग वालों को मना कर रहा था मेरे को मत भेजो प्लीज़, मेरे को पढ़ना है, लेकिन उनका टिकट हो गया, ये हो गया, वो हो गया, तो मेरे को जाना पड़ा। तो वो दस दिन जो मैं वहाँ था तो मैं सुबह क्लास ले रहा होता था, शाम को खुद पढ़ रहा होता था होटल में बैठ के, फिर आके एग्ज़ाम दिया और रैंक आई मेरी कुछ नाइनटीन ज़ीरो फाइव एंड फिर उस पर medicine मिली है, फिर मैंने जे एल एन अजमेर से medicine में किया।
क्या बात।
फिर उसके बाद साथ साथ में मैं पढ़ाना तो चालू कर ही दिया था तब, तो फिर चल ही रहा है फिर तब से।
जी। तो सर इसमें जैसे आपने पढ़ाना चालू कर दिया था एमबीबीएस के बाद, और उसके दौरान आप पीजी की भी जैसे चल रही थी, उधर से पीएसएम चल रही थी, उसके साथ साथ आप पढ़ा भी रहे थे, और फिर आपने बीच में टाइम लेके ये medicine वाला भी निकाला। तो उसके बीच में ये जानना है कि जैसे पढ़ाते हुए जो आप मतलब कि पढ़ा रहे थे और साथ में पढ़ भी रहे थे पीजी का, तो उसमें पढ़ाने का कितना रोल रहा था?
पढ़ाने ने मेरे को एग्ज़ाम क्लियर करने में, मतलब ये पूछना चाह रहे हैं आप, नीट पीजी क्लियर करने में मेरे को बहुत हेल्प की।
जी।
उस टाइम तक मैं तीन सब्जेक्ट पढ़ा रहा था, ऑर्थो, ई एन टी और बायोकेम। तो मेरे को वो फोर्टी फाइव डेज़ में मेरे को तीन सब्जेक्ट तो पढ़ने भी नहीं थे, क्योंकि वो मेरे को आते थे। मेरे को ये मान के चल रहा था मैं कि मैं इनको संभाल लूँगा, बाकी के पंद्रह सोलह सब्जेक्ट मेरे को देखने थे।
हम्म।
तो बस उससे मेरे को हेल्प तो बहुत मिली। और एक पढ़ाने लग जाते हैं तो क्या आपका एक माइंडसेट एग्जामिनर जैसा हो जाता है, तो मेरे को पता पड़ने लग गया था कि यार यहाँ से ऐसे क्वेश्चन बन सकता है। तो जब भी मैं कोई नोट्स पढ़ रहा होता था तो मेरे को समझ में आ जाता है यार यहाँ से ऐसे भी बन सकता है, ऐसे भी बन सकता है, एंड that way बहुत हेल्प हुई उससे।
तो उसमें तो जैसे आप पढ़ा रहे थे ऑर्थोपेडिक, ईएनटी एंड बायोकेमिस्ट्री, और आपने फील्ड एकदम अलग चूज किया, वहाँ पीएसएम किया, इधर से medicine, वो
नहीं, वो मेरे को फोर्सफुली पढ़ाने के लिए दिया गया, क्योंकि जब मैं जिस इंस्टीट्यूट में था उन्होंने मेरे को ये कहा, मैं जब पहली बार पढ़ाने गया तो पहले तो एक तो जब मैं असम इंस्टीट्यूट में जा रहा था, एक तो सब मना कर देते थे कि यार तू पीजी अभी चालू की है, अभी तो कहाँ से देंगे तेरे को, नहीं देंगे ये वो।
अच्छा।
जब मैं पीएसएम चालू ही की थी, जो एक इंस्टीट्यूट बचा जिसने मेरे को था, मैं वहाँ गया, सर मैंने कहा मेरे को तो कोई बात नहीं, फ्री में पढ़ाने दो, पढ़ाने दो। तो फिर उन्होंने पढ़ा दिया, ओके क्या पढ़ाएगा, मैंने कहा जो आप सब्जेक्ट बोलोगे वो पढ़ा दूंगा। तो उन्होंने कहा कि ऑर्थो पढ़ा दे।
ठीक है।
फिर मैं ऑर्थो से चालू किया।
हम्म,
फिर जब उनको बाहर भेजना होता था, ऑर्थो बहुत छोटा सब्जेक्ट है, तो बाहर के लिए वो बोल रहे थे कि एक सब्जेक्ट और करके आ, तू त्रिवेंद्रम जा रहा है, हैदराबाद जा रहा है, एक और करके, तो मैं ई एन टी भी पढ़ाता था ज़बरदस्ती।
फिर उनके बायोकेम के टीचर चले गए। तो बायोकेम तो मेरे को बिल्कुल भी नहीं आता था। और मैं पढ़ाना मेरे को मतलब अगर कोई दूसरा सब्जेक्ट पढ़ाना हो ना मेडिकल medicine के अलावा मैं वो पढ़ा दूँ, लेकिन बायोकेम नहीं पढ़ा सकता था। मेरे को इतना ख़राब था बायोकेम। तो उन्होंने मेरे को ये कहा कि या तो तू बायोकेम पढ़ा ले या तू पढ़ाना छोड़ दे। तो क्योंकि उनके सर चले गए थे, पढ़ाते थे जो, तो मैंने कहा सर मैं कोशिश करूँगा, मेरे को आता कुछ नहीं है। तो मैंने खुद सीखा पहले, मैं रोज़ पढ़ता, वही जाके बच्चों को पढ़ाता। तो अच्छी बात क्या होगी कि बायोकेम एक ऐसा सब्जेक्ट है कि बच्चों को भी नहीं आता और मेरे को भी नहीं आता।
जी।
तो मैं जैसे पढ़ रहा था ना, मैं बच्चों को वैसे ही पढ़ाता, तो वो फ्रिक्वेंसी मैच हो गई। मेरे को जैसे समझ में आया तुम्हें भी आ जाएगा।
मैंने ये खुद पढ़ी है सर अभी Fmge में आपकी पूरी बायोकेमिस्ट्री पढ़ी है। उसके अंदर जो आपने चीज़ों को इतनी सिंप्लीफाई कर रखी है ना मतलब ऐसा है कि पढ़ के मज़ा आ जाता है।
आ, और बायोकेम भी एक ऐसा सब्जेक्ट है ना कि आप सुपर स्कोरिंग, अगर बीस क्वेश्चन आएँगे ना तो आप आराम से अठारह उन्नीस सही कर दोगे, बाकी किसी सब्जेक्ट में नहीं कर सकते।
जी।
और ये एक ऐसा अगला सब्जेक्ट है जो कहीं पे भी ओवरलैप नहीं करता। मतलब जैसे आप फार्मा पढ़ते हो तो medicine वाला भी पढ़ा रहा है, पैथो वाला भी पढ़ा रहा है, कोई फिजियो भी पढ़ा रहा है, इधर उधर मिक्स होता रहता है। लेकिन बायोकेम अब ग्लाइकोलाइसिस कोई नहीं पढ़ा रहा है, तो वो क्वेश्चन अगर आपको आता है तो आप करोगे, नहीं आता है तो आप नहीं कर पाओगे।
तो सर नेक्स्ट मुझे ये जानना था कि अभी जैसे एक हम लोगों की Fmge क्लियर हो गया है तो जो पीजी देना है उसके लिए किस तरीके से हमें तैयारी करनी चाहिए कि उसके लिए आप क्या कहना चाहोगे? I mean like piece of advice for PG की तैयारी के लिए।
देखिए मेरे हिसाब से F M G is no more less than NEET PG. और <clears throat> अगर आपने Fmge बहुत अच्छे से तैयारी की है, बच्चा क्या करता है जैसे Fmge पास करता है ना, उसको लगता है नीट पीजी के लिए मेरे को बहुत पढ़ना पड़ेगा, Fmge तो छोटा एग्जाम है, नीट पीजी के लिए मेरे को बहुत पढ़ना है, ये पढ़ना है, वो पढ़ना है, and they start increasing their content drastically. बहुत सारा ये पढ़ेंगे, वो पढ़ेंगे, वो पढ़ेंगे, उस चक्कर में कुछ पढ़ भी नहीं पाते और जब पढ़ने बैठते हैं वो कंटेंट इतना हो जाता है उसको समेट नहीं पाते। आप ये जितने भी एग्जाम है, चाहे नीट पीजी है, चाहे यूएसएमएलई, चाहे Fmge, इन सब का एक ही मंत्र है, आप कंटेंट कम रखो और बार बार पढ़ो। जब भी आप कंटेंट कम रखेंगे ना और बार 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 पढ़ेंगे, इतना अच्छा आउटपुट आएगा जो बहुत सारा कंटेंट से नहीं आता। एग्जाम में जो इजी क्वेश्चन है ना वो बहुत सारी चीज़ें डिसाइड करता है। तो मेरे को, मैं सभी Fmge को यही कहना चाहता हूँ कि आप जब भी एग्ज़ाम क्लियर कर लेते हैं ना, उसके बाद में आप don't try to increase your content a lot. जो आपने पढ़ा उसको बार बार पढ़ो, एमसीक्यू प्रैक्टिस खूब करो, आराम से हो जाएगा। लेकिन आप बहुत पढ़ने जाएँगे then मुश्किल हो जाएगी।
जी। सर ये यूएसएमएलई का बताया आपने, उससे याद आया कि आपने यूएसएमएलई भी क्वालिफाई कर रखा है, उसके बारे में कुछ बताना चाहोगे? अगर किसी को तैयारी करनी है तो उसके क्या बेनिफिट और क्या मतलब एडवांटेज डिसएडवांटेज क्या होंगे?
देखिए यूएसएमएलई में जो एक मेजर ड्रॉबैक है ना, वो है बहुत टाइम कंज्यूमिंग है।
दो तीन साल लग जाते हैं आपको ये सब स्टेप्स क्लियर करके रेजिडेंसी तक पहुंचने में, तीन साल लग जाते हैं और लगभग लगभग पैसे खर्च हो जाते हैं दस लाख के आसपास। तो जो लोग अभी second year third year MBBS में हैं वो लोग यूएसएमएलई का सोचें, और अगर उनको यूएस जाना है आ, कैसे भी करके स्टेप वन और बहुत बढ़िया हो अगर स्टेप टू भी वो अपना एमबीबीएस खत्म होने से पहले देते हैं, क्योंकि वो एलिजिबल है, सेकेंड ईयर के बाद वो कभी भी दे सकते हैं। अगर आपने स्टेप वन या स्टेप टू दे दिए हैं देन तो आप एक मोमेंटम में भी आ जाएंगे, फ्लो में आ जाएंगे, और फिर कुछ टाइम लगेगा आपको यूके यूएस जाना है and you will get your observership and then your residency, so that way it will be easy. लेकिन अगर आप एमबीबीएस खत्म कर चुके हैं then I will not suggest to do go for USMLE, because तीन साल लग जाते हैं। और अब एमबीबीएस खत्म करने के बाद एक एज आ जाती है ना, तेईस चौबीस साल हो गए, पच्चीस साल की एज आ गई, कमाना भी है। अब अगर अपन तीन साल तक और इन्वेस्ट करते जाएंगे तो मन में वो ऐसा लगता है यार हम कब कमाएंगे कब कमाएंगे। तो जो लोग कम अभी सेकेंड थर्ड ईयर में, go for it. If already clear then try to search for other option, maybe NEET PG, maybe AMC और प्लैब।
जी, और एक और सवाल है कि काफ़ी लोग इधर, जैसे मैं Fmge हूँ, इधर से जो दोस्त हैं आईएमजी वाले, तो वो लोग भी क्या है कि इक्वल तरीके से थोड़ा देख नहीं थे, मतलब नहीं देखते हैं, तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहोगे?
देखो, किसी के नज़रिए तो अपन बदल नहीं सकते, जिसको जैसा देखना है दिखेगा।
भाई।
लेकिन अगर मैंने दोनों के साथ काम किया है, Fmge के साथ भी जब हम वहाँ रेजिडेंसी में थे, और उसके बाद मैंने अनंता हॉस्पिटल मेडिकल कॉलेज है उदयपुर में, वहाँ पे भी काम किया एज ए कंसल्टेंट। तो दोनों तरीके के जूनियर रेजिडेंट थे, जो Fmge पास आउट भी थे, आईएमजी भी थे, दोनों इक्वली गुड है।
जी।
और रादर कुछ कुछ एस्पेक्ट्स में Fmge आगे, जिससे कि क्योंकि आप जब बाहर होते हो पाँच छः साल, आपने दुनिया देखी, आपने खुद सारी परेशानियां झेली, आपने खाना खुद बनाया, आपने बहुत सारी चीज़ें खुद की जो यहाँ पे आईएमजी नहीं कर रहा था। तो वो जो आपको एक्स्ट्रा चीज़ें सीखने को मिली ना, एक कल्चर, लोगों से कैसे बात करना है, टेकल करना है, वो वहाँ पे थोड़ा सा लैक कर रहे और आपको उसका एडवांटेज है। दूसरी चीज़, नॉलेज वाइज आप किसी भी दिन एक परसेंट भी कम नहीं हो। द ओनली थिंग इज आपका मेंटल बैरियर है। एक आपने एक तो खुद अपना नजरिया भी ऐसे ही बना रखा है कि इंडिया में पता नहीं क्या पढ़ाते होंगे यार, वहाँ तो प्रैक्टिकल होता है, ये होता है, वो होता है, हमारे यहाँ तो ये नहीं हो रहा, कहीं कुछ नहीं हो रहा। पढ़ने वाला सब जगह पढ़ रहा है, नहीं पढ़ने वाला कहीं नहीं पढ़ रहा है। इंडिया में भी ऐसा है कि आप कोई से भी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में भी जाओगे ना, तो जिसको पढ़ना है उसके लिए सब रास्ते हैं, सब सिखाएंगे। आप बाहर भी देखें, मैंने बहुत सारे बच्चे हैं जो बाहर, अगर आपको सीखना है ना तो कोई आपके हॉस्पिटल में आपको मना नहीं करता। आज और आज तो इस इंफॉर्मेटिव वर्ल्ड पे आपके हर चीज़ फिंगर टिप्स पे, क्या नहीं मिलता, Google, Telegram, you can learn anything. तो ये तो आपके मन में होना चाहिए, सीखना है तो no more less, rather better.
ये सर ये चीज़ तो मैं फील करता हूँ कि बेटर, क्योंकि जैसे मेरी यूनिवर्सिटी में वहाँ पे क्लिनिकल एक्सपोजर भी काफ़ी अच्छा था। उसके बाद हम लोगों की जो वैकेशन मिलती थी दो महीने की, उसमें भी मैं एक बार तो आया नहीं था घर पे, मतलब इंडिया नहीं आया था, मैंने उधर ही वहाँ पे रसिया के एक गांव में हमारी पोस्टिंग लगी थी, तो एक महीने मैंने वहाँ पे प्रैक्टिस की थी, उसमें गायनों में लगी थी मेरी। तो हम लोग वो क्लिनिकल रोटेशन पे जाया करते थे उधर, तो मतलब वो सारी चीज़ें एकदम अच्छे से की थी हम लोगों ने। तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं कि एक बेटर वे में चीज़ें हैं वहाँ पे, वहाँ पर।
वैसे मैं तो आपके कॉलेज में पढ़ाने भी आया था लास्ट ईयर <clears throat> बशकीर में।
हाँ, मैंने जी।
सो सुपर इंफ्रास्ट्रक्चर, मतलब ऐसे लेक्चर हॉल हैं, इतना अच्छा वो अभी नया रिसर्च सेंटर भी बनाया आपके वहाँ पर, तो आप तो शायद आ गए, आपने इनॉग्रेशन भी नहीं देखा होगा अभी, उसके बाद वो इनॉग्रेट हुआ है, तो उसमें भी क्लास ली मैंने, बहुत ही शानदार बनाया हुआ है और हॉस्पिटल इतने अच्छे हैं, सीखने वाला कहीं पे भी सीख सकता है और इतने ही रिसोर्सेज थे आपके वहाँ, तो टू गुड।
हम लोग आ गए थे। तो सर जैसा कि आपने बताया ये डिफरेंस बिटवीन आईएमजी और Fmge के बारे में, तो मुझे और पर्सनली कई नॉन मेडिको जो लोग हैं उन लोगों को ये जानना है कि Fmge का रिजल्ट इतना डाउन कैसे रहता है फिर?
देखिए उसके दो कारण हैं। पहली चीज़ आप देखो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स का जो पुल है, से फॉर एग्जाम्पल इस बार फोर्टी थाउजेंड स्टूडेंट्स ने एग्जाम दिया,
जी।
आठ हज़ार के आसपास पास हुए, ट्वेंटी परसेंट के आसपास पास हुए, एट थाउजेंड के अप्रॉक्स। अब इसको थोड़ा सा डेटा को सेग्रीगेट करते हैं, हम इसमें से ये देखते हैं फोर्टी थाउजेंड में से फर्स्ट और सेकंड अटेम्प्टर कितने थे, तो वो नंबर निकल के आएगा लगभग आठ हज़ार के आसपास, आठ दस हज़ार के आसपास। आप उस दस हज़ार का रिजल्ट देखो, उस दस हज़ार में से चार हज़ार पाँच हज़ार पास हुआ है, जो बच्चा डिसेंटली प्रिपेयर कर रहा था। एक्चुअल में क्या हुआ है कि आज से चार साल पहले, पाँच साल पहले जो लोग पास नहीं हुए, बहुत अटेम्प्ट हो गए उनके, वो काम करने लगे, कहीं जॉब कर रहे हैं, लेकिन एग्जाम देने जरूर आते हैं, पढ़ नहीं रहे लेकिन एग्जाम देने आते हैं। उससे क्या हो रहा है, वो पुल तो बढ़ता जा रहा है, लेकिन उसमें पढ़ने वाले का जो नंबर है ना वो कम ही है, तो ओवरऑल रिजल्ट आपको परसेंट वाइज कम दिख रहा है। लेकिन आप देखोगे जैसे आपके बैच में जो आपका बैच पास हुआ होगा, अभी आप देखो उस एक साल के अंदर अंदर आपके वहाँ से मान लो सौ बच्चे आए, आप देखो उस एक साल में कितने बच्चे पास हो गए, तो that is the real percentage.
जी।
जो हमें दिख रहा है ना वो बीस परसेंट, वो बीस नहीं है। जो डिसेंटली प्रिपेयर कर रहे हैं the average is around fifty to sixty percent. This is one. Second, जो लोग पास नहीं हो पा रहे, होता क्या है जब फर्स्ट अटेम्प्ट में नहीं हुआ तो हम, हम ये सोचते हैं यार मैंने कम पढ़ा होगा इसलिए हुआ है, हमने कुछ कम कंटेंट पढ़ा इसलिए हुआ है। ये बिल्कुल गलत है और हम वहाँ बड़ी गलती कर लेते हैं। आपने कंटेंट कम नहीं पढ़ा, आपने कंटेंट बार बार नहीं पढ़ा है, और हम उस गलती को सुधारने के लिए हमारा कंटेंट बढ़ाते हैं कि यार उस टीचर का पढ़ लूँ, उसका पढ़ लूँ, ये पढ़ लूँ, वो पढ़ लूँ, and there the mistake happens, क्योंकि आपने कंटेंट बढ़ा लिया, अब आप रिवाइज नहीं करोगे, फिर वापस उसी लूप में फंस गए।
जी।
तो जो लोग नहीं क्लियर हुआ है, बिल्कुल आप, आपने जो पढ़ा है ना अच्छा पढ़ा है, आप बस उसी को बार बार वापस पढ़ लो और एक चीज़ को इंश्योर करना कि जो पढ़ा है अगर वहां से एमसीक्यू आएगा ना वो गलत नहीं होगा, बस।
आराम से आप पास हो जाएंगे। एग्ज़ाम पास करना डिफिकल्ट है ही नहीं। आप एक सिंपल चीज़ देखिए, चाहे आप एमसीआई की हिस्ट्री का कोई सा भी पेपर ले लो, out of three hundred, hundred one twenty easy question आते हैं कि नहीं आते?
हम्म।
किसी भी पेपर में आते हैं, सौ सवा सौ ईजी क्वेश्चन आएंगे, राइट?
राइट।
अब मैं आपको बोलता हूँ कि ये तीन सौ एमसीक्यू की बुकलेट है, इसमें रियल पेपर है, आप इसमें से आपने डिसेंटली प्रिपेयर किया, मैंने कहा कि यार इसमें से ऐसा सेलेक्ट कर ले जो तेरे को सौ सवा सौ क्वेश्चन आपको आते हैं, आपने सेलेक्ट कर लिया। अब मैंने कहा कि ये जो वन ट्वेंटी क्वेश्चन आपने सेलेक्ट किया ना, जो आपको आते हैं, केवल ये कर लो, और इस क्योंकि आपने सेलेक्ट किया आपको आते थे, और मैं कह रहा हूँ कि यार वो भी उसमें भी तो पंद्रह सिली मिस्टेक कर दो और वन जीरो फाइव सही कर लो। थ्री हंड्रेड में से वन जीरो सही, वन जीरो फाइव सही करना क्या मुश्किल बात है क्या, ये बताओ आप। नहीं है ना। अगर ये मुश्किल नहीं है तो बाकी के बचे हुए वन एट्टी, क्योंकि वन ट्वेंटी में से आप वन जीरो फाइव लिया है, बाकी के बचे हुए वन एट्टी क्वेश्चन की हर ऑप्शन की सही होने की प्रोबेबिलिटी forty five, forty five, forty five है। अगर कोई बाकी के बचे हुए वन एट्टी क्वेश्चन में B B B B B लगा के आएगा ना, तो भी फोर्टी फाइव मार्क्स आ रहे हैं, तो फोर्टी फाइव और वन जीरो फाइव वन फिफ्टी हो गए। तो बात यह है कि एग्जाम डिफिकल्ट नहीं है, हम वो जो ईजी क्वेश्चन है जो वन ट्वेंटी ईजी आ रहे हैं उसमें बहुत मिस्टेक कर रहे हैं, वो जो फिर बाद में आके बच्चे बोलते हैं सिली मिस्टेक हो गई, ये हो गया, that has to be avoided. आपको लर्न करना होगा, easy questions you can't take it granted.
तो सर ये है like piece of advice for repeaters कि उनको ये चीज़ ध्यान रखनी चाहिए।
बिल्कुल, आप ईजी क्वेश्चंस को, आपको ईजी क्वेश्चन भी एक नंबर देगा, डिफिकल्ट भी एक ही देगा ना यार।
बिल्कुल।
तो हम क्या करते हैं, आपने देखा होगा, आप अब एक ह्यूमन टेंडेंसी है, एक डिफिकल्ट क्वेश्चन आता है ना, आप उसको बहुत ध्यान से पढ़ते हो, और यार मेरे को आता नहीं, इसको बहुत ध्यान से पढ़ना। एक जो आता है तुरंत जंप करते हो आंसर पे, अरे भाई आने वाला भी एक ही नंबर देता था, वो डिफिकल्ट भी एक ही देगा, उसकी सही होने की प्रोबेबिलिटी थी ना, जो ईजी था उसको ध्यान से पढ़ता है, उसकी वो तो तुम्हें एक नंबर देने की बहुत ज़्यादा वो थी प्रोबेबिलिटी, यहाँ तो कम थी, लेकिन हम उल्टा करते हैं, हम डिफिकल्ट जो नहीं आता उसको तो ध्यान दे रहे हैं, उसको ध्यान नहीं दे रहे हैं, तो उस पर ध्यान दें आप, ईजी क्वेश्चन पे आप ध्यान दें, बार बार पढ़ें, तो उसको सही करें।
जी। तो सर एक्चुअली होता क्या है कि एग्जाम में उस टाइम इतना प्रेशर रहता है, स्टूडेंट खुद मैंने भी दिया है एग्जाम, उस टाइम इतना लोड रहता है कि सिली मिस्टेक हो ही जाती है। तो आप ये सजेशन दीजिए कि सिली मिस्टेक्स को कैसे कम करें एग्जाम में।
हर चीज़ प्रैक्टिस के साथ आती है, और हम जैसा प्रैक्टिस करते हैं ना, हम वैसे बन जाते हैं।
जी।
आप जब जीटी दे रहे, आप घर पे जब टेस्ट दे रहे, आप जब क्लास में एमसीक्यू कर रहे हैं, आप एक छोटा सा एक एक्सपेरिमेंट करना। जैसे मैं आपको बोलता हूँ, एग्जाम का पैटर्न चेंज हो जाए फॉर एग्जाम्पल, और नेट बोर्ड ये बोल दे कि सर जैसे ही आप क्वेश्चन सबमिट करके अगले पे जाओगे ना, आपको तुरंत बता दिया जाएगा कि आपने सही किया गलत किया।
जी।
और मान लो आपने टू नाइन्टी नाइन सबमिट कर लिए, आपका स्कोर आ रहा है वन फोर्टी नाइन और क्वेश्चन नंबर थ्री हंड्रेड आपकी स्क्रीन पे, तो वो जो आप सीरियसनेस उस क्वेश्चन को दिखाने वाले हो ना, वो वो जो डर आएगा ना, वो वो नाम भी पूछेगा तो दो बार आपका खुद का नाम पूछे तो दो बार ऑप्शन देखोगे, क्योंकि आपको पता है वो एक क्वेश्चन मेरे छह महीने हिला देगा।
हम्म, हम्म जी।
मैं चाहता हूँ कि वो जो आपने प्रेशर अभी फील किया, वो आप एमसीक्यू करते टाइम हर एमसीक्यू को आपको क्वेश्चन नंबर थ्री हंड्रेड मानना है, जो आपको एक नंबर देगा, जो आपके छह नंबर छह महीने ले भी सकता है, दे सकता है। हर क्वेश्चन हमारे लिए वो है। जब भी आप घर पे क्वेश्चन कर रहे हैं, चाहे पाँच कर रहे हैं, अपने लिए हर एक क्वेश्चन वही है। आप अगर इतनी सीरियसनेस प्रैक्टिस करेंगे तो एग्जाम में अपने आप हो जाएगा। लेकिन अगर मैं ये सोचूं कि मैं एग्जाम में जाऊंगा और उस दिन इसलिए मिस्टेक नहीं करूंगा, ऐसे नहीं होता फिर वहां पे। क्यों? क्योंकि बहुत आपने खुद ही कहा बहुत प्रेशर होता है, आप नर्वस होते हो तो हो जाएगी, क्योंकि आपने प्रैक्टिस नहीं की ना उस नर्वसनेस को कंट्रोल करने की। तो हमने एग्जाम वाला एनवायरनमेंट जब आप एमसीक्यू कर रहे हो तो क्रिएट करो, तो वो नर्वसनेस आपको एग्जाम में नहीं होगी फिर।
सो हम कह सकते हैं कि like practice make perfect.
Yes, that is always there.
Yes. तो सर जैसे कि आपकी अब तक की मेडिकल जर्नी में आपकी ऐसी कोई मिस्टेक रही है जिससे आप सीखे हो, ऐसा कुछ एक्सपीरियंस आप शेयर करना चाहेंगे?
आ, बहुत सारी जी, लेकिन आ, एक चीज़ है कि जैसे कोई चीज़ ऐसे होती है, मतलब मैं चाह रहा हूँ मान लो मुझे मिल जाए, ऐसा बहुत सी बार होता है ना कि यार ये रैंक आ जाए या ऐसा हो जाए तो अच्छा हो जाएगा।
जैसे?
जैसे मान लो फर्स्ट टाइम मैंने जब इंटर्नशिप के टाइम पे दिया एग्जाम तो मेरी तीन हज़ार पाँच सौ रैंक आई, मेरे को दिल्ली में कुछ भी क्लिनिकल नहीं मिल रहा था, उस टाइम बुरा लगा। और जब पीएसएम बीच में छोड़ा तब भी बुरा लगा। लेकिन आज जब मैं पीछे मुड़ के देखता हूँ ना, मुझे लगता है बहुत सही हुआ, क्योंकि मैंने पीएसएम लिया तो मैं यहाँ रहा and I started this career also. अगर मैं उस टाइम क्लिनिकल चला जाता, बाहर चला जाता, तो मैं आज नहीं पढ़ा रहा होता, आज कुछ भी नहीं होता। तो आज जब देखते हैं तो आज अच्छा लगा। देन उसके बाद जब मैं किसी इंस्टीट्यूट में बायोकेम पढ़ा रहा था, मैं सर को बोल रहा था कि सर मेरा medicine हो गया, अब मेरे को प्लीज़ आप medicine दे दो। वो मना कर रहे थे, मना कर रहे थे। तो उस टाइम मेरे को बुरा लग रहा था कि यार क्यों नहीं दे रहे, क्यों नहीं दे रहे। And then all of sudden दूसरे एक इंस्टीट्यूट से मेरे को फ़ोन आ जाता है कि सर हम चाहते हैं कि आप medicine पढ़ो। तो वो हमें जो थोड़े टाइम के लिए कभी कुछ नहीं मिलता ना, और जो बुरा लगता है, आप जब आगे जाके देखोगे ना, आज से पाँच साल बाद, छः साल बाद पीछे मुड़ के, जो होता है अच्छे के लिए होता है। So and all the mistakes and everything what दो थिंग है, दो चीज़ें हैं। एक जो भी होता है अच्छे के लिए हो रहा है, आज नहीं फील होगा ये, हो सकता है पाँच साल बाद फील होगा, छः साल बाद। दूसरी चीज़, जितनी भी मिस्टेक्स हम करते, they all are the learning tools. हमें आ, अगर उनसे जजमेंटल नहीं होना है, सब करते हैं ना, छोटी गलती बड़ी गलती सबसे होती है, राइट।
जी।
जब हम रेजिडेंसी में थे तो कभी हमसे गलत डायग्नोसिस बन जाता है, कभी कोई गलत प्रोसीजर हो जाता है।
हम्म।
तो Many mistakes we happen but हमको उनसे सीखना है ना। आप आज जैसे बहुत सारे बच्चे एग्जाम क्लियर नहीं कर पाए तो we need to learn first we need to accept कि हमसे कुछ गलत हुआ है। बहुत सारे बच्चे क्या सोचते हैं Fmge जैसे मान लो क्लियर नहीं हुआ और सर मैंने तो बहुत पढ़ा था, मैंने तो ये भी किया, मैंने तो वो भी किया, मेरा दोस्त पास हो गया, मैं नहीं हुआ। And they just doing that thing बोलते रहते बोलते रहते उसमें टाइम वेस्ट हो रहा है। वो एक्सेप्ट ही नहीं कर रहा आदमी कि भाई कुछ तो गलत हुआ है ना यार, कुछ गलत हुआ ये एक्सेप्ट करोगे तभी तुम सही कर पाओगे। एंड uh, रही बात ऐसी कोई स्पेसिफिक गलती की, ऐसा तो मेरे दिमाग में कुछ नहीं आ रहा, लेकिन ऑब्वियसली बहुत सारी गलतियां की होगी, लेकिन ऐसे कोई मेरे को याद नहीं कि ऐसा ब्लंडर मेरे को याद हो।
तो सर जैसे इन फ्यूचर जैसे आपकी वो सिचुएशन रही थी, एक साइड आप पीएसएम को छोड़ने वाले थे, उस टाइम आपको छोड़ते हुए दुख हो रहा था, दूसरे साइड आप medicine लेना चाह रहे थे, तो उन दोनों के बीच अगर ऐसी सिचुएशन हो जाए तो कैसे बैलेंस करना है हम लोगों को इन फ्यूचर?
मेरे को ऐसा लगता है don't have plan B.
हम्म।
Life में अगर आप कोई चीज़ बहुत मन से चाहते हो ना, वो एक बोलते हैं ना लॉ ऑफ अट्रैक्शन, अगर आप बहुत मन से चाहोगे तो इस यूनिवर्स में इतने इनविजिबल फोर्सेस है ना, वो आपको उस तरफ धक्का देंगे, आप कर ही लोगे। लेकिन आपने मन में प्लान भी बना लिया, जैसे कि यार मेरे 200 नंबर आ भी सकते हैं, 200 नंबर नहीं भी आएंगे, पास तो मैं हो जाऊंगा, तो आप 100% नहीं लाओगे। लेकिन अगर एक ही है ना, मैं तो आएंगे ही आएंगे, जो दिन रात यही सोच रहा है, यूनिवर्स उसको उस तरफ धक्का देगा और आप लेके आओगे। तो this is what I feel. आप जिंदगी में कुछ भी अचीव करना चाहते हो, don't make a plan B कि ये नहीं हुआ तो मैं ये कर लूंगा, अगर ये नहीं चला तो मैं ऐसे चला लूंगा। तो पहला तो होना ही नहीं है फिर, क्योंकि आपने प्लान भी बना लिया, फिर वहीं पे जाना है।
हम्म।
Don't make and be brave to take risk. आज मुझे ऐसा लगता है कि वो जो ट्वेंटी सेवन्थ अक्टूबर का दिन था ना, जिस दिन मैं दे के आया 5 लाख, आके मेरे को भी डर लग रहा था कि यार अब नहीं हुआ तो क्या होगा, दे के तो आ गए वहाँ पैसे, फोर्टी फाइव डेज ही बचे हैं। But you have to be brave at one point, और आप रिस्क लेंगे तो जिंदगी में कुछ ना कुछ मिलेगा।
क्योंकि उस टाइम आपके पास कोई प्लान भी नहीं था ना एक बार छोड़ने के बाद।
हाँ, छोड़ दिया, छोड़ दिया, अब क्या है, या तो रहोगे एमबीबीएस या कुछ करोगे।
तो सर जैसे कि आपने अपना पीजी medicine में किया और उस टाइम आप पढ़ा भी रहे थे, तो दोनों चीज़ों को कैसे मैनेज करी? क्योंकि एक तो पढ़ना खुद और एक पढ़ाना, तो ये चीज़ें कैसे रही बैलेंस, वो भी जैसे डिफरेंट सिटीज़ में।
तो जैसे मैं एमडी कर रहा था अजमेर में, और medicine की रेजिडेंसी हार्ड होती है ना, तो बहुत आपको वर्कलोड ज़्यादा होता है।
जी।
तो फर्स्ट ईयर में क्या होता था, हमारे जिस इंस्टीट्यूट में मैं पढ़ा रहा था पिछले 4 साल से, तो वहाँ पे केवल 3 ही बैच थे उनके पास, दिल्ली, हैदराबाद, त्रिवेंद्रम।
हम्म।
तो मैं क्या करता था फर्स्ट ईयर में, मैं होली पे दिवाली पे घर नहीं जाता था। मेरे साथ में जो को पीजी थे मेरे यूनिट में, उनको बोलता था तुम जाओ एंजॉय करो, लेकिन तब जब तुम आ जाओगे मैं घर चला जाऊंगा, मैं तब छुट्टी मना लूंगा। एक्चुअली मैं दिवाली पे घर इसलिए नहीं जाता था क्योंकि दिवाली पे क्लास तो होते नहीं है बाहर। अगर मैं दिवाली पे छुट्टी ले ली, बाहर भी क्लास में भी छुट्टी है, तो मैं उस टाइम हॉस्पिटल रहूँगा। उसकी वजह से एक तो मेरे गाइड के साथ मेरे कनेक्शन अच्छा हो गया कि यार ये दिवाली पे भी घर नहीं जाता, काम करता है। और जैसे ही वो आते थे फिर मैं जाता था, फिर मैं घर नहीं जाता, फिर मैं जाता क्लास लेने। तीन दिन दिल्ली आ गया, तीन दिन त्रिवेंद्रम चला गया, तीन दिन इधर तो ऐसे करके मैं फर्स्ट ईयर मैनेज किया। सेकेंड ईयर भी हो गया, थर्ड ईयर में प्रॉब्लम हो गई, क्योंकि मैंने किसी को बताया नहीं था कि मैं पढ़ाता भी हूँ, क्योंकि ऐसा बताते नहीं है कि जब आप रेजिडेंसी कर रहे हो, आप पढ़ा भी रहे हो, सही नहीं है, बता नहीं सकते।
हम्म।
तो प्रॉब्लम ये हुई कि जब मैं थर्ड ईयर में था तो दिल्ली में उस इंस्टीट्यूट में आठ बैच बन गए।
हम्म।
तो अब मेरे को दिल्ली में आठ बैच पढ़ाने हैं, त्रिवेंद्रम पढ़ाना है, हैदराबाद पढ़ाना है, चेन्नई पढ़ाना है, इतनी तो छुट्टियाँ भी नहीं मिलेगी। लेकिन हमारे वहाँ पे क्या था, अजमेर में थर्ड ईयर वालों को, जो थर्ड ईयर रेजिडेंट है हमारी यूनिट में, मॉर्निंग राउंड्स पे आना है, केवल मॉर्निंग राउंड्स पे, इवनिंग राउंड्स वगैरह कुछ नहीं है। तो मॉर्निंग राउंड होता है eight to ten, eight to ten, ten thirty, depend कितने पेशेंट है। और उसी टाइम पे अजमेर में नया एयरपोर्ट खुला था और एक ही फ्लाइट थी दिल्ली की, वो सुबह दिल्ली से चलती थी नौ बजे, सॉरी दस बजे, ग्यारह सवा ग्यारह बजे अजमेर आएगी और साढ़े ग्यारह बजे वहाँ से चलती थी, साढ़े बारह बजे दिल्ली आती थी। तो मैं क्या करता था, सुबह आठ से दस तो हॉस्पिटल राउंड होता था, साढ़े दस बजे एक टैक्सी खड़ी रहती थी वहाँ पे हॉस्पिटल के बाहर, वो मेरे को लेके जाएगा अजमेर एयरपोर्ट, बीस किलोमीटर दूर है। साढ़े ग्यारह बजे की मैं फ़्लाइट पकड़ूंगा, दिल्ली आऊँगा, क्लास में पहुँचूंगा डेढ़ बजे तक, डेढ़ बजे से रात को साढ़े नौ बजे तक क्लास लूँगा। और रात को एक ट्रेन चलती थी योगा एक्सप्रेस ग्यारह बजे, जो सुबह पहुँचती थी सात बजे अजमेर वापस।
हम्म।
तो ऐसा मैंने तीन महीने तक लगातार किया, रोज मैं सुबह की फ्लाइट से दिल्ली आता था, दिन भर क्लास लेता था और शाम की ट्रेन से अजमेर।
आना जाना
तो जो मेरा टैक्सी वाला ड्राइवर था ना, जो रोज खड़ा रहता था, उसको ये पता है ये रोज सुबह दिल्ली जाता तो है, ये आता कब है वापस, और ये रोज दिल्ली जाता भी क्यों है, पहली चीज़ तो क्योंकि एक ही फ्लाइट चलती थी, वो जो जो दिल्ली से आई थी वही दिल्ली गई है, अब तो अगले दिन आएगी वापस दिल्ली से, ये कहाँ से आ गया सुबह सुबह वापस।
जी।
तो कुछ इस तरीके से तीन महीने मैनेज हुए बड़ी मुश्किल से, और फिर तो फिर ख़त्म हो गया, फिर रेजिडेंसी ख़त्म हो गई, फिर तो I started working as a consultant assistant professor Ananta, and then तो फिर मैनेजेबल था फिर भी।
hmm. हाँ, उसके बाद तो फिर चीज़ें बहुत आसान हो जाती।
हम्म, फिर फिर कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं ना, you can take leave and everything.
तो अभी एट ए प्रेजेंट आप लाइक फुल टाइम एजुकेटर हो या फिर एंटरप्रेन्योर तो जैसे हो ही, उसके अलावा as a doctor like clinic वगैरह भी कुछ है आपका?
नहीं, पहले मैं एक हॉस्पिटल में एज ए कंसल्टेंट था दो साल तक रेजिडेंसी के बाद में, अनंता में। लेकिन उसके बाद में क्या हो रहा था कि दोनों चीज़ों को मैनेज करना मुश्किल होता जा रहा था, क्लासेस बढ़ते जा रहे थे, नए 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 इंस्टीट्यूट, ये वो ये वो, क्लासेस बढ़ते जा रहे थे, हॉस्पिटल बहुत श्रिंक होता जा रहा था।
हम्म।
एक पॉइंट फिर ऐसा आ गया मेरे को डिसाइड करना पड़ा या तो ये या वो। तो फिर मैंने हॉस्पिटल ऑब्वियसली मैंने फिर छोड़ दिया।
कोई प्लान बी वाला तो खत्म कर।
और अब केवल एक ही चीज़ है, मैं केवल हॉस्पिटल गए हुए मेरे को लास्ट दो ढाई साल हो गए, केवल मैं हॉस्पिटल तब जाता हूँ, कोई मेरा घर वाला अगर रिश्तेदार भर्ती है तो उसे मिलने जाता हूँ, पेशेंट देखने तो मैं गया नहीं हूँ।
हम्म। वहाँ जाना तो बनता है क्योंकि वो उम्मीद भी तो रहती है ना फिर। तो सर आप अब जैसे अपने आप को नेक्स्ट फाइव ईयर में कहाँ देखना चाहोगे?
देखो, पहले तो भगवान चाहेगा तो धरती पे रहेंगे, नहीं चाहेगा तो भाई चले जाए ऊपर। मैं कौन होता हूँ देखने वाला, मैं पता नहीं है तो कल भी रहे ना रहे। और सब सब लोग चाहते हैं कि हम बहुत ऊंचाइयों पे जाए, बहुत चाहे। मैं चाहता हूँ कि जो भी मिले शांति रहे।
हम्म।
देखो पैसे अपने आप आते हैं और मेरे को भगवान का बहुत शुक्रिया है कि मेरे को वो काम करने का मौका मिल गया जो मेरे को बहुत पसंद है।
जी।
मतलब एक आदमी होता है ना, जैसे बोलते हैं कि रिटायरमेंट करेंगे, तो रिटायरमेंट के बाद, रिटायरमेंट क्यों लेता है आदमी कि रिटायरमेंट के बाद वो अपनी मन की चीज़ें करना चाहता है। मेरे को तो भगवान ने पहले ही मन की चीज़ें करने को दे दी कि भाई तेरे को पढ़ाना पसंद है तू पढ़ा रहा है, तो मैं तो वैसे ही रिटायरमेंट वाला काम कर रहा हूँ और उसके मेरे को पैसे मिल रहे हैं। तो होपफुली अगर मैं इसी को कंटिन्यू कर पाऊँ और आप जैसे बच्चों का खूब प्यार मिलता रहे, और बाकी जब काम आप मन लगा के करते हैं ना, पैसा वैसा सब पीछे दौड़ के आता है। आप पैसे पैसे के पीछे मत भागो, काम के पीछे भागेंगे ना आप, you work with your full heart, वो दिख जाता है आपको क्लास में सब जगह, देन ऑटोमेटिकली पैसा आपके पीछे आएगा।
तो सर अभी प्रेजेंट टाइम में आप ये सिचुएशन जैसे फैमिली प्लस ये एजुकेशन ये कैसे मैनेज करते हो?
बहुत डिफिकल्ट है ये, केवल तभी हो सकता है जब आपकी फैमिली सपोर्टिव हो।
जी।
तो क्या होता है कि मैं कितनी बार बीस बीस दिन घर से बाहर हूँ, बीस दिन क्लास ले रहा हूँ, कभी पच्चीस दिन क्लास ले रहा हूँ, तो दो ही चीज़ें होती है।
हम्म, हम्म।
एक तो घर वालों को भी कभी कभी तो गुस्सा ही जाता है, क्या है लगा रखा है ये तब क्लास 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 क्लास। तो अब क्या होता है कि कभी जैसे तो बहुत सपोर्टिव है वो, तो कभी दिक्कत नहीं आती, मान जाते हैं। लेकिन जैसे मेरे को कहीं मान लो दस दिन क्लास लेने जाना है, मेरे को किसी का फ़ोन आया कि आपको हमारे कॉलेज में आना है दस दिन के लिए, तो अब मैं डायरेक्ट घर पे वाइफ को नहीं बताता, फिर मैं उनको ही बोलता हूँ, मैं जैसे मान लो मेरे को रशिया से फ़ोन आया, मेरे को रशिया जाना है क्लास लेने, तो मैं उनको ये बोलता हूँ मैं सोच रहा हूँ यार अपन इतनी तारीख को दुबई घूमने चलते हैं, उनको क्या ब्राइब रिश्वत देनी पड़ती। फिर मैं उनको कहता हूँ मैं ऐसा सोच रहा हूँ मैं तो, तो रशिया चला जाऊँ दस दिन, वहाँ से मैं सीधा दुबई आ जाऊँगा, तुम इधर से दुबई आ जाना।
<laughs>
तो उनको अब समझ में आने लग गया, जब भी मैं ऐसे घूमने फिरने की बात करता हूँ उनको समझ में आ गया ये कहीं क्लास लेने जा रहा है, इसलिए हमको रिश्वत दे रहा है।
और इस पॉडकास्ट अगर उनके उन तक पहुँच गया तब तो कंफर्म हो जाएगा।
हाँ तो दूसरी चीज़ ये भी है कि ऑब्वियसली हर बहुत सपोर्टिव है वो, तभी एक हो सकता है। एंड बहुत लेबोरियस जॉब है ये, आपको बाहर रहना पड़ता है, काम बारह बारह घंटे की क्लास होती है, इट्स डिफ़िकल्ट, बट अगर आप पसंद करते हैं ना ये काम तो ही आप ये कर सकते हैं।
जी। हम्म हम्म।
कोई आदमी अगर ये पैसे के लिए करेगा कि मेरे को इसमें पैसा बहुत दिख रहा है और मैं पैसे के लिए पढ़ाना चाहता हूँ, वो पढ़ा ही नहीं पाएगा।
हम्म
बिकॉज आप लगातार बारह घंटे बोलने का छोड़ो, आप दो घंटे भी लगातार बोलोगे ना, मुंह दुखने लग जाएगा आपका।
हम्म हम्म।
तो वो तो आपका पैशन है ना, तो ही आप पढ़ा सकते हो।
तो सर जैसे आप पढ़ाते हो, पूरी क्लास लेते हो, लेक्चर हॉल एकदम भरा हुआ होता है, उसके अंदर जैसे कोई स्टूडेंट है वो वहाँ पे या तो फुल कंसंट्रेशन के साथ नहीं सुन रहा, या फिर उसकी ऐसी एक्टिविटी दिख रही है आपको कि वो उसकी प्रेजेंस ऑफ माइंड वहाँ पे नहीं है, उस चीज़ को कैसे हैंडल करते हो?
देखो, मेरी क्लास में मेरे को एक बहुत सिंपल रूल है, मैं बच्चों को पहले ही कह देता हूँ, आपको इंस्टाग्राम चलाना है, आपको व्हाट्सएप चलाना है, आपको सोना है, आप सो, मैं किसी को कुछ नहीं बोलूँगा। लेकिन अगर आपकी वजह से जो पढ़ने आया है वो डिस्टर्ब हो गया, वो मैं एक्सेप्ट नहीं करूंगा। आपको नहीं पढ़ना है, इट्स आपकी इच्छा, आपका कैरियर है, आपका एग्जाम है, आपको नहीं पढ़ना है, आपकी इच्छा है। लेकिन जो पढ़ने आया और आपने उसको डिस्टर्ब कर रहे हो तो वो अलाउड नहीं है, बिल्कुल भी अलाउड नहीं है। तो मेरी क्लास बहुत फ्री रहती है। मैं तो बोलता हूँ आप स्वतंत्र देश के स्वतंत्र नागरिक, आपको सोना है सो, जाना है जाओ, जिसको पढ़ना वो बैठे, नहीं पढ़ना है तो कोई बात नहीं, is no restriction.
तो इस चीज़ में आप उन लोगों को मतलब ऐसा थोड़ा फोर्स करके चीज़ें समझाते नहीं हो कि भाई देखो ये ठीक बात नहीं है?
नहीं, आ, ये सब लोग, आप सब मैच्योर हो चुके हो, मतलब ऑल twenty two, twenty three, twenty five ऐसी एज में है ना अपन, हमारा कैरियर स्टिक पे लगा हुआ है।
जी।
मुझे नहीं लगता कि समझाने की ज़रूरत होती है। और दूसरी चीज़, बहुत सारे लोग बोलते हैं सर मोटिवेशन नहीं आ रहा है। एक बात है ना यार कि मान लो मैंने आप, आपने दो दिन से खाना नहीं खाया, यहाँ पे खाना पड़ा हुआ है, रोटी सब्जी सब पड़ी हुई है, क्या मुझे आपको मोटिवेट करना पड़ेगा?
हम्म।
अरे नहीं सर आपको खाना खाना है, हिम्मत दिखानी है, नहीं ये वो, आप जाओगे खा लोगे, भूख लग रही है ना आपको, खा लोगे आप। अगर बच्चे के मन में है कि मेरे को पढ़ना है, मेरे को पास होना है, उसके मन में पास होने की भूख है ना, तो उसको मोटिवेट नहीं करना पड़ेगा आपको, वो खा, वो जाएगा पढ़ लेगा। लेकिन जिसके मन में भूख ही नहीं है तो, तो फिर उसको मोटिवेट करना पड़ेगा आपको। सो I feel कि अगर आपको ऐसा लग रहा है ना कि कोई से भी आप एग्जाम के लिए पढ़ रहे हो, आपको लग रहा है कि मेरे को मोटिवेशन की कमी है, तो आपको सही में भूख ही नहीं है फिर तो।
हम्म।
भूख होगी तो आपको मोटिवेशन नहीं चाहिए।
तो सर जैसे कि अभी जैसे मान लो कोई स्टूडेंट है, अभी जस्ट एमबीबीएस ग्रेजुएट है, उसको भी अपना करियर एज ए एजुकेटर बनाना है, तो उसके लिए आप क्या सजेशन दोगे?
I will suggest that just not come directly, M D आप करने की पूरा दिमाग में रखें, सबसे पहली चीज़।
जी।
दूसरा, अगर आपके मन में पढ़ाने की बहुत इच्छा है, इसलिए नहीं कि इसमें मॉनिटरी गेन अच्छा होगा, पैसे अच्छे मिलेंगे इसलिए पढ़ाना आना नहीं आना है, आपको मन से है कि मेरे को पढ़ाना अच्छा लगता है, आप क्या करें, कुछ कुछ चालू करिए।
हम्म हम्म।
आजकल तो आप यूट्यूब पे पढ़ा सकते हैं, अपने रूममेट को पढ़ा सकते हैं, कहीं से चालू करो, थोड़ा सा कंटेंट बनाओ, पढ़ाना चालू करो, and slowly slowly you will learn कि आपको अच्छा भी लग रहा है नहीं लग रहा है, प्लस आपके सामने वाले को भी समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है।
जी।
You take the good feedback from them, learn from that, and ये छोटे छोटे बेबी स्टेप्स आप लेंगे, धीरे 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 आपको कॉन्फिडेंस बिल्ड हो जाएगा कि आप क्राउड के सामने बोल सकते हैं।
hmm hmm. तो सर आपका जो फर्स्ट क्लास का एक्सपीरियंस था वो कैसा रहा?
मेरी फर्स्ट क्लास थी ऑर्थोपेडिक्स की, तो क्लास होगी लगभग चार बजे के आसपास।
जी।
मैं गया वहाँ पे, आपने दिल्ली की क्लासरूम देखा ना, एकदम कंजेस्टेड होता है, और जैसे टीचर के जाने का जो रास्ता होता है वो वो दो दोनों साइड में चेयर लगी, बीच में से जाना स्टेज तक है ना, वैसे होता है, और आगे बैठने की अलग वो रिजर्वेशन की होड़ लगी रहती है।
हम्म हम्म हम्म। जी।
तो चार बजे की क्लास थी, मैं तीन पचास पे पहुँच गया था। तो वहाँ एक ऑफिस था, मैं वहाँ बैठा था, और उसी टाइम क्लासरूम खुला था। तो बच्चे एकदम अंदर उस क्लासरूम में घुसे होंगे, कोई पेन फेंक रहा है, कोई रजिस्टर फेंक रहा है, जगह रोक रहे सब अपनी अपनी। अब तीन पिचपन के आसपास हुए होंगे, फिफ्टी सेवन के आसपास। मुझे लगा मैं भी जाता हूँ, वो चालू करेंगे, सेट करेंगे। तो उस टाइम पे क्या अभी भी बच्चे वो खड़े हुए ही थे उसमें कॉरिडोर में, भरा हुआ है क्लासरूम, बैठने अभी बैठे नहीं है, आधे बैठ गए आधे खड़े हैं ऐसा। तो जो सबसे लास्ट बच्चा था उस कॉरिडोर में, सबसे पीछे की तरफ ना, मैंने उसके शोल्डर पे टैप किया, मेरे को जाने दो। वो पीछे मुड़ा मेरी तरफ, तो तू कौन है, तू कहाँ जा रहा है, हम पहले आए हैं। तो ये बात है दस साल पहले, मतलब मेरे को आज साढ़े नौ साल दस साल हो गए पढ़ाते पढ़ाते।
हम्म।
तो फर्स्ट क्लास में कोई नहीं जानता था, और दस साल पहले मैं दिखता भी थोड़ा छोटा था, तो वो बच्चे की और मतलब स्टूडेंट की एज और मेरी एज में कोई बहुत खास डिफरेंस था नहीं। तो कहाँ जा रहा तू? फिर मैं वापस चला गया। फिर मैं वहाँ जो मैनेजर था उनको बुला लिया, मैं क्या चलो तुम छोड़ के आओ, ज़्यादा तो दे नहीं रहे। <laughs> फिर वो आया, फिर वो लेके गया। And this how started, but धीरे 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 चीज़ें होने लग गई। एंड
तो सर जैसे कि अब एट ए प्रेजेंट टाइम में जब क्लास लेते हो, अब तो खैर ऑलरेडी सारे स्टूडेंट जानते ही हैं, लेकिन अब कैसा एक्सपीरियंस रहता है आपका और मैक्सिमम कितने स्टूडेंटों की क्लास ले चुके हैं आप एक साथ?
क्लास में बहुत मज़ा आता है देखो, और ऑब्वियसली जितना क्राउड ज़्यादा होता है उतना ज़्यादा मज़ा आता है, उतना ज़्यादा इंटरेक्टिव क्लास होती है। कभी उधर से कमेंट आ रहा है, कभी मेरी तरफ से कमेंट जा रहा है, तो it's more funny. Maximum I think maybe thousand, thousand two hundred के आसपास ऐसा कुछ रहा होगा।
उसमें से दो चार स्टूडेंट तो ऐसे होते ही रहते होंगे जो वोटिंग करना ये सब चलती ही रहती होंगी क्लासों में।
लेकिन थोड़ी सी मेरी क्लास क्या ज़्यादा सीरियस हो जाती है, तो इतना मैं अलाउ करता नहीं हूँ, लेकिन ठीक है, फिर एक पॉइंट के बाद चलता है।
और आप क्लास में मुझे लगता है कि चीज़ों को इस तरीके से ऐसे सिंप्लीफाई कर देते हो ना कि मुझे लगता नहीं है कि वो लोग इधर उधर ध्यान रहता होगा या फिर इस तरीके की चीज़ें करते होंगे।
अब वो तो बच्चों को ही पता, तो तुम्हें पता।
तो सर जैसे आपने स्टार्ट किया होगा तब तो ऑफलाइन में ही किया होगा स्टार्ट, उसके बाद कोरोना के बाद ऑनलाइन में आए होंगे, तो आपका जो बेटर एक्सपीरियंस है वो किसमें रहता है, आप ऑनलाइन में या फिर ऑफलाइन में?
पहले तो ऐसा था, मेरे को ऑफलाइन क्लास ही पसंद थी, और ऑनलाइन क्लास मेरे को ऐसा लगता ओ बस मृत्यु, मतलब इतना ख़राब लगता था मेरे को ऑनलाइन पढ़ाना। कभी कभी मैं ऐसा सोचता था कितना बर्डन होगा यार ये ऑनलाइन, बोलते रहो बोलते रहो, कोई दिख नहीं रहा कुछ नहीं।
जी।
लेकिन क्या होता है ऑनलाइन क्लासरूम में आजकल एक चैट बॉक्स भी चलता रहता है, बच्चे कुछ भी टाइप कर सकते।
हम्म।
तो जब ऑनलाइन क्लास होती ना, जैसे ऑफलाइन क्लास में तो बच्चे सामने से रेगुलर कमेंट नहीं करते हैं, कभी वंस इन अ वाइल कुछ बात हो गई तो होगा, लेकिन ऑनलाइन में तो आप कुछ भी लिख सकते हो, कुछ दिख तो रहा नहीं है ना उसमें, चैट बॉक्स में इतने कमेंट आते हैं, बस उनको पढ़ते रहो, वैसे ही आनंद आ जाता है। तो पहले मेरे को ऑनलाइन बोरिंग लगता था, लेकिन बच्चे इतना लिखते हैं उसमें, वो दिन कहीं निकल जाता है।
हम्म।
So earlier it was boring, now it's fine.
तो सर जैसे कि क्लासेस लेते हो आप दस दस पंद्रह पंद्रह दिन तक हेक्टिक शेड्यूल रहता है, उसमें आप बर्नआउट को कैसे डील करते हो?
ऐसे तो कुछ बर्नआउट लगता नहीं देखो, आज भी क्लास लेके आया हूँ बारह घंटे की, तो ऐसे कुछ बर्नआउट नहीं लग रहा मेरे को।
जी।
लेकिन फिर ठीक है, रात को घर जाते हैं, मतलब जैसे क्लास खत्म हुई सात आठ बजे शाम को, इसके बाद कुछ ज़्यादा काम होता नहीं है, इधर उधर बात करते हैं, घर पे बात कर लेते हैं, थोड़ा बहुत कुछ इंटरनेट पे टाइम पास कर लेते हैं, सो जाते हैं।
हम्म।
तो ऐसे कोई थका थकान तो तब होती है ना जब आप कोई बोरिंग काम करते हो जो आपको पसंद नहीं है, तो पसंदीदा काम कर रहे हो तो बर्नआउट का कोई पॉइंट है नहीं बहुत।
जी। और सर नेक्स्ट सवाल मेरा आपसे ये है, जैसे आप बहुत सारी कंट्री में गए हो बाहर, अब तक का आपका जो बेस्ट एक्सपीरियंस रहा है किस कंट्री में और कौन सी यूनिवर्सिटी में रहा है?
आ, देखो ये तो क्या है कि सब बच्चे ही, सब स्टूडेंट अच्छे हैं, ऐसे ये नहीं कह सकता मैं कि वो स्टूडेंट बहुत प्यारा है, ये स्टूडेंट प्यारा नहीं, मेरे लिए तो सभी अच्छे हैं।
जी नहीं, जैसे कि एक पर्टिकुलर कॉलेज रही होगी कोई।
कॉलेज भी नहीं कह सकता ना यार, क्योंकि ऐसा नहीं कह सकता मेरे को बशकीर अच्छा लगा और मेरे को आईएसएम अच्छा नहीं लगा, या मेरे को वो अच्छा लगा ये अच्छा नहीं लगा। सो, सभी अच्छे हैं और सब जगह बच्चे स्टूडेंट्स को प्यार करते हैं, तो I like everywhere to be.
हम्म। और नेक्स्ट आपकी कोई फेवरेट डेस्टिनेशन जहाँ पे आप जाना पसंद करोगे?
मेरे को ऐसे सेंट पीटर्सबर्ग जाना अच्छा लगता है, मैं साल में एक या दो बार जाता ही जाता हूँ वहाँ पर, केवल रेस्ट करने के लिए, कभी दोस्तों के साथ कभी फैमिली के साथ, लेकिन हर साल में एक दो बार जा रहा हूँ मैं।
हम्म। और सर जैसा कि अभी ये नीट यूजी का जो रिजल्ट रहा, काफ़ी बच्चों के इसमें 720 में से 720 आए, तो बहुत सारे स्टूडेंट फैमिली सब सेटिस्फाई नहीं थे इन चीज़ों से लेके, तो इस वजह से भी बच्चे बाहर जाना पसंद करते हैं अब्रॉड में स्टडी के लिए एमबीबीएस। और आप लोग तो वहाँ पे क्लास लेते ही हो एमबीबीएस स्टूडेंटों की, तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहोगे कि जैसे इन लोगों को जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए, किस तरीके से क्या?
देखिए जब इलेवन में कोई बायो लेता है ना, या ट्वेल्थ में बायो लेता हूँ, तो वो ये सोच ही नहीं लेता कि मेरे को फिजियोथेरेपिस्ट बनना है या नर्सिंग स्टाफ बनना है या मेरे को डेंटिस्ट बनना है।
जी।
हम सब बायो लेते हैं एमबीबीएस करने के लिए।
जब आपने एक सपना सोचा ना तो अपने आप को बैक करो। हो सकता है नीट यूजी में नहीं हुआ, वो तीन घंटे आपके ख़राब गए, हो सकता है। तो वो आपकी ज़िंदगी के तीस साल डिसाइड करेंगे, ज़रूरी नहीं है। आप जो रास्ता मिल रहा है कर लो, और आज इसमें नहीं उधर प्रूव करो, ठीक है। थोड़े से हर्डल्स आएंगे, हो सकता है फाइनेंशियल बर्डन भी हो, अगर आप अफोर्ड कर सकते हो ओनली do MBBS, कहीं से भी आपको इंडिया बाहर जहाँ से आपको कंफर्टेबल लगता है करो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, but don't go for alternative.
और जैसे कि एमबीबीएस के बाद सिर्फ एमबीबीएस ही एनफ नहीं है, लोग जैसे बाहर जो लोग जाते हैं उन लोगों की ज़्यादातर थिंकिंग यही रहती है कि एक बार एमबीबीएस हो जाए बस, और उसके बाद जैसे पीजी करना है नहीं करना, उसका कितना क्या इम्पोर्टेंस है, ये उसके बारे में कुछ कहना चाहोगे as a like career as a doctor?
नहीं, पीजी करना मस्ट है, करना ही पड़ेगा आपको। अगर इसी फील्ड में प्रैक्टिस करके अच्छा नाम करना है, you must have to do MD at least. अगर आगे पढ़ते तो बहुत अच्छा है।
जी।
और रही बात लाइफ सेटल होने की, अगर हम ये सोच रहे हैं कि कोई एक एग्ज़ाम निकाल के या कोई एक कोर्स करके आप लाइफ सेट होगी, नहीं होगी।
हम्म,
कोई सा भी कर लो, आप एमडी कर लो ना, उसके बाद भी नहीं होगी। टर्बुलेंस हर जगह आएंगे, हर जगह की अपनी अपनी चुनौतियाँ होती है। आपने आज Fmge का एग्ज़ाम क्लियर कर लिया, अभी आप इंटर्नशिप के लिए स्ट्रगल करोगे, जब वो हो जाएगा नीट पीजी के लिए करोगे, जब वो क्लियर कर लोगे तो फर्स्ट ईयर में लड़ रहे होंगे छुट्टियों के लिए, इतना काम कैसे करेंगे। फिर जब ये ख़त्म हो जाएगा फिर पेशेंटों के लिए लड़ेंगे कि मेरे पास पेशेंट ज़्यादा आना चाहिए।
जी।
तो ये जद्दोजहद कभी ख़त्म नहीं होगी, ये तो केवल मरने के बाद ही सेट होगी लाइफ, तो फिर आएगी परम शांति। तो ये तो एक वहम है कि कुछ सेट होगा, कुछ नहीं होगा। चैलेंजेस आएंगे, आपको एक्सेप्ट करना है और इसी के साथ फ्लो, फ्लो के साथ प्रोग्रेस करना है।
ठीक है सर, एक last like piece of advice for the FMG repeaters, जिन लोगों के जैसे चार चार पाँच पाँच अटेम्प्ट हो गए हैं, उनके लिए एक छोटा सा suggestion.
Stick to the basics. दुनिया क्या कर रही मत देखो, वो ये पढ़ रहा है, वो ये पढ़ रहा है, पढ़ने दो जिसको जो पढ़ रहा है। अपने सब्जेक्ट सेलेक्ट करो, स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट। जो आपके नोट्स है ना, कुछ से भी कोई से भी है, एक साल पुराने कोई बात नहीं, आप उन्हीं को पढ़ो, बार बार पढ़ो। ये श्योर कर दो कि वो जो पढ़ रहा हूँ वहां से आएगा, गलत नहीं होगा। नया कुछ मत पढ़ो और एमसीक्यू प्रैक्टिस करो, रोज पचास सौ पचास सौ एमसीक्यू करो, आप हंड्रेड परसेंट पास हो जाओगे। लेकिन दौड़ना मत इधर उधर ये सोच के यार मेरा कुछ रह नहीं जाए, वो ये पढ़ रहा है, वो ये पढ़ रहा है, कोई कहीं नहीं जा रहा। आप इजी क्वेश्चन सही करके आ जाना, आप पास हो।
सर मेरे पास थोड़े से रैंडम रैपिड फायर सवाल हैं जो मैं आपसे करना चाहूँगा। उसमें फर्स्ट सवाल ये है कि आपकी लव मैरिज थी कि अरेंज मैरिज?
वैसे तो अरेंज मैरिज है, लेकिन हम स्कूल में साथ में ही थे।
जी।
वो स्कूल में एक साल पीछे थे, मैं जब ट्वेल्थ में था वो इलेवन में थे। मुझे तो पता नहीं था, तो पता ही नहीं था।
अच्छा, आपको भी नहीं पता था?
तो, तो मैं जब देखने गया ना तब मैंने पूछा कि तुम कौन से स्कूल में थे, तो कि इस स्कूल में, मैंने कहा मैं भी इसी स्कूल में था। तुम वहाँ कौन से ईयर में थे? कि इस ईयर में। मैंने कहा मैं तो वहाँ एक साल आगे पढ़ रहा था फिर तो, तो पता नहीं था मेरे।
बहुत बढ़िया सर। दूसरा मेरा सवाल है कि अभी आपकी Earning कितनी है?
ये तो ऐसे तो बता पाना मुश्किल है। <laughs> हाँ, लेकिन अच्छी है और भगवान ने जो दिया है अच्छा ही दिया है। होपफुली चलता रहेगा, दाल रोटी चल रही है एंड पीसफुल है लाइफ।
कई लोग ऐसे बता देते हैं ना कि जैसे महीने की दस लैम्बोर्गिनी खरीद सकता हूँ, पाँच खरीद सकता हूँ, उस तरीके से कुछ आइडिया सर?
लैम्बोर्गिनी तो मैं नहीं खरीद सकता महीने में, साल में शायद खरीद लूँ, लेकिन आ, मैंने खूब प्यार जीता है, प्यार कमाया है, मन में बहुत शांति है।
ठीक। जी। हम्म।
मुझे लाइफ में बहुत वो नहीं, आ, मैं आजकल बहुत कंटेंट फील करता हूँ। मुझे अब दुनिया से फ़र्क भी नहीं पड़ रहा, वो ये कर रहा है, उसको ये पैकेज मिल रहा है, उसको वो मिल रहा है जिसको मिल रहा है, मेरे को जो मिल रहा है मैं खुश हूँ उसमें। मैं भगवान इतना दे रहा है मेरे लिए बहुत है, वो इतना दे दिया, मैं तो ये भी नहीं एक्सपेक्ट कर रहा था, मैं इतना आ रहा है बहुत है।
जी, मुझे भी कहीं ना कहीं लगता है कि जैसे आप लोगों के साथ स्टूडेंट, मतलब बहुत सारे स्टूडेंटों की दुआएं भी है साथ में, क्योंकि आपने जो Earning किया है उसमें एक एग्जाम्पल मैं ही बैठा हूँ आपके। <laughs> मेरा तीसरा सवाल है सर आपसे कि फेवरेट बुक कौन सी है आप?
ऐसे तो मेरे को पढ़ना बिल्कुल पसंद नहीं है। मैं, लेकिन अगर कभी पढ़ने का ऐसा होता है तो एक तो मेरे को the secret of life is good book, then मुझे थोड़ा जापानीज लोगों का कल्चर और जापानीज का हिस्ट्री वो पढ़ना पसंद है।
हम्म। सर लाइक नेक्स्ट है लास्ट मूवी यू वॉच्ड, कौन सी मूवी देखी है?
तो याद भी नहीं यार क्या देखा था ऐसा तो,
कितने दिनों पहले देखी होगी ये भी याद नहीं।
ये भी याद नहीं मैंने कौन सी देखी है।
ठीक है सर, मेरा नेक्स्ट सवाल है like hobby outside of work.
मेरे को नए नए आइडियाज़ पे काम करना पसंद है।
हम्म
आ, कुछ कोई नया बिजनेस प्लान, कुछ नया आइडिया, उसको डिस्कस करना, उसको कैसे कर सकते हैं, एग्जीक्यूट कैसे कर सकते हैं, कुछ नई चीज़ें करना।
ओके, और लाइक आपका favourite actor,
Shahrukh Khan,
favourite actress?
I
नाम तो इस सिवाय करना पड़ेगा सर। <laughs>
कुछ मुझे ऑप्शन दे दो तुम दो चार, तो मैं एक ऐसी सेलेक्ट कर लेता हूँ फिर।
आपके ऑप्शन मैं मेरी तरफ से नहीं चूज करता कर सकता ना सर।
मेरे को कुछ नाम भी याद नहीं आ रहा है ऐसे तो रैंडमली।
कोई नहीं, मैम का ही नाम ले लो। <laughs> सर जैसे कि Fmge में ऐसा होता है कि फर्स्ट अटेम्प्ट में नहीं कर पाते हैं लोग, और सेकंड अटेम्प्ट में उसको ओवरकम करने के लिए कैसे क्या करना चाहिए?
कहावत है ना, वो हाथ कंगन को आरसी है हम तो, तो तुम खुद ही हो, तुमने कैसे किया वही बता दो, तो दैट will student को भी हेल्प मिलेगी।
जी उसमें हाँ चलो मैं अपनी शेयर कर देता हूँ। मेरे फर्स्ट अटेम्प्ट में 109 थे सर उसमें, और सेकंड अटेम्प्ट में 158 थे। फर्स्ट बार जब मैं आया था तैयारी करने तो मुझे लग रहा था कि Fmge तो है, 300 में से 150 लाने हैं, मैंने सोचा निकल ही जाएगा।
और यहाँ आके कोचिंग भी ज्वाइन कर ली थी ऑफलाइन इधर गौतम नगर में, और सब कुछ ठीक चल ही रहा था। इतना एकदम मतलब फुली डिसिप्लिन नहीं था कि मेरे को आ, आते ही जैसे कि सारी चीज़ जैसे पढ़ाया उसके बाद तुरंत आते ही कवर करनी है। मैं कोशिश करता था, होती थी, बट कहीं ना कहीं लापरवाही रहती थी कि मैं उसका डेली वो जो कंटेंट था उसको मैं कवर नहीं कर पाता था। फिर वो धीरे धीरे ऐसे बढ़ता गया। तो अब ये चीज़ें उस टाइम तो रियलाइज़ होती नहीं है। जब जीटी देता था मैं उस टाइम भी मेरा स्कोर मतलब डेढ़ सौ के आसपास ही था, तो मुझे लगता था कहीं ना कहीं निकल ही जाएगा। फिर वहाँ एग्जाम में दिया तो वहाँ तो देखा कि वन जीरो नाइन नंबर, पर जब एकदम रिजल्ट आया तो वो शॉकिंग था मेरे लिए। मेरे को ऐसा लग नहीं रहा था कि इतने कम नंबर आएंगे। फिर उसके बाद गौतम नगर में मैं सेकंड अटैम्प्ट के टाइम फिर से आया। फिर सर ऐसा हो गया था कि उधर से मैं, यूनिवर्सिटी थी मेरी बस की, आप तो जानते ही हो उसके बारे में। वहाँ से लोगों ने कहा कि मेरा चैनल था उस टाइम, मेरे एक लाख सब्सक्राइबर हो गए थे उस पर। तो वहाँ से किसी ने जो एआई के थ्रू वीडियो नहीं बनाते उस पर, उस पर मेरा चैनल डाला कि राजेंद्र कसाना MEDICOPS एक lakh subscriber failed in Fmge। और वो बात भी कहीं ना कहीं लग गई। तो मैंने कहा यार सेकंड अटैम्प्ट में तो करना ही है कैसे भी। मैं आया इधर वापस से और फिर मैंने फ्रेश स्टार्ट किया, क्योंकि फिर सेकंड अटैम्प्ट में जब मैंने तैयारी करना शुरू करी तो मैंने ये बर्डन नहीं रखा कि मेरा सेकंड अटैम्प्ट है। उसमें मतलब मैंने एज ए फर्स्ट अटैम्प्ट की तरह ही तैयारी चालू करी थी। उस टाइम मैंने एग्ज़ाम से तीन चार महीने इंस्टा फेसबुक सब कुछ बंद कर दिया था। यूट्यूब पे तो मैं ऑलरेडी उससे पहले से ही काम नहीं कर रहा था, सब कुछ बंद करके गौतम नगर में ही रह रहा था। वहाँ से खुद फिर सेल्फ स्टडी करी। दूसरे टाइम में कोई कोचिंग भी ज्वाइन नहीं करी थी। आपकी बायोकेमिस्ट्री की वीडियो टेलीग्राम पे फ्री में मिल गई थी मुझे, <laughs> वो मैंने पूरी वीडियो देखी। उसका मेरे को इतना अच्छा बेनिफिट रहा कि बायोकेमिस्ट्री से जो सवाल आए थे ना सर, उसमें मतलब हर टॉपिक से लगभग सारे सवाल थे, वो दस बारह जो सवाल थे वो सारे एकदम सटीक मेरे सही हुए थे। और तो एक तो ये मेरे को एक प्लस पॉइंट ऐसे बूस्ट सा हो गया था फिर जो जो सब्जेक्ट में करते जा रहा था। और medicine की भी मैंने आपकी वीडियो देखी जिसके अंदर एक था, वो आपने रिकॉल में भी नहीं डाल रखा था। उसके अंदर सवाल ये था कि जब इंट्राक्रेनियल प्रेशर बढ़ता है तो उसके मैनेजमेंट से रिलेटेड था, तो उसमें वो जो ट्यूब डाल के एब्डोमेन में छोड़ते हैं, वैसे वैसे सेम जो डायग्राम आया था जो आपने अपनी वर्कबुक में भी दिया हुआ है, सेम डायग्राम आया था वो, लेकिन वो वो मैं सही करके आया था। तो मतलब ऐसे चीज़ें सही होती गई और हो गया पास।
गुड, वेरी गुड।
तो सर इस लास्ट सवाल के साथ हम फिनिश करते हैं। मैं ये जानना चाहूँगा कि अपने जो व्यूअर्स हैं उनके लिए आप कुछ शेयर करना चाहेंगे अपनी तरफ से, क्योंकि इसमें ज़्यादातर Fmge, पीजी और मेडिकल वाले ही हैं।
तो आप जहाँ पे भी देख रहे हैं, जहाँ से भी सुन रहे हैं, तो अगर आप अभी मेडिकल स्कूल में हैं, सेकेंड ईयर थर्ड ईयर में, एक छोटा सा टारगेट ले every day try to learn something new for forty minutes, चालीस मिनट पढ़े। अगर कोई है ना मेडिकल कॉलेज में तीन चार साल पाँच साल चालीस मिनट एक घंटा भी अगर कोई रोज पढ़, रोज, नो होली दिवाली ब्रेक, रोज एक घंटा, he will be completely different person. और जो लोग वहाँ से आ गए, जो F M G NEET P G के लिए पढ़ रहे हैं, don't have any backup plan, आपको करना ही है and you will able to do that. चीज़ों को सिंपल रखो, अपने मेंटल बैरियर्स को हटाओ, आप आराम से पालेंगे। हम सब में इतना पोटेंशियल है, हम सब एक एवरेज ह्यूमन के लिए बात कर रहा हूँ, हम सब में इतना पोटेंशियल है, हम आराम से एग्जाम क्रैक कर सकते हैं। हमारे को हमारे मेंटल बैरियर दूर करने हैं, दुनिया क्या कर रही है उसके इन्फ्लुएंस को कम रखना है, सोशल मीडिया को कट करो, focus what you are having work in hand, आराम से करें, आप आराम से फर्स्ट अटेम्प्ट में सारे एग्जाम क्लियर कर लेंगे।
चलो sir, thank you so much, time देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, thank you, thank you.